जय हो। बम बम गिरनारे, खबर ले हमारे, भरोसा भारी। बैठ जाओ। अल्लाह रे अल्लाह, क्या फैज है मेरे यार का, वो अपने हिस्से की भी तुम्हें पिलाना चाहता है। बिल्कुल पक्की बात है, अपने हिस्से की भी तुम्हें पिलाना चाहता है। नारायण हरि नारायण हरि। सदैव प्रसन्न रहना ईश्वर की सर्वोपरि भक्ति है। इस्लाम में छह उत्सव, ईसाईयत में छह सात उत्सव, इस्लाम में छह सात उत्सव। उसमें मुहर्रम है, उस मुहर्रम में शोक उत्सव मनाया जाता है। लेकिन तुम्हारे हिंदू धर्म में चालीस उत्सव है वर्ष में, एक भी शोक उत्सव नहीं। सनातन वैदिक संस्कृति कहती है कि शोक ये मन का मोह है। राम जी आए, भय प्रगट गोपाला दीन दयाला कौशल्याही। और शिव जी आए उज्जैनी में, बम बम भोले शंभवाय च मयो भवाय च, शिव जी अंतर्धान हो गए तो हाय शिव या शिव, कभी सुना है क्या? बोलो। राम जी आ गए तो भय प्रगट गोपाला, राम जी जब पधार गए तो अरे राम जी चले गए आज के पापी दिन ने राम जी पे हाय राम या राम हाय राम। कभी छाती कूटते किसी हिंदू को देखा है क्या मियाँ? जय राम जी की। कृष्ण कन्हैया लाल की, नंद घेरा नंद भयो, जय कन्हैया लाल की, जय कन्हैया लाल। हाथी दीने घोड़ा दीने और दीने पाल की, नंद घेरा नंद भयो, जय कन्हैया लाल की, ये हाथी घोड़ा पाल की, ये नंद घेरा नंद भयो, ये तो तुमने सुना, तुमने सुना, तुमने गाया।
जय कन्हैया लाल की। नंद जय कन्हैया लाल की।
जब नंद घेरा आनंद भयो कृष्ण आए तब, लेकिन कृष्ण धरती से लीला समेट के गए तो कभी सुना कि कृष्ण चले गए रे, मेरा क्या होगा धरती का, हाय कृष्ण या कृष्ण, कभी सुना क्या? वैदिक संस्कृति हमें बताती है कि तरती शोकम आत्मवित्त, तुम्हारा आत्मा के यहां शोक की गुंजाइश नहीं है, चिंता की गुंजाइश नहीं है, दुख की गुंजाइश नहीं है। इसी आत्मदेव का नाम है शिव।
सत्यम शिवम सुंदरम। सत्य उसे कहते जो पहले था अब भी है बाद में रहे। सृष्टि के पहले था अब भी है बाद में रहे। और तुम्हारे शरीर के पहले तुम्हारा सत्यम शिवम सुंदरम था। शरीर है तब भी है और शरीर मर जाएगा फिर भी तुम्हारा सत्यम शिवम सुंदरम रहेगा। फिर शोक की ऐसी तैसी करो, मौत से जियो। जो बीत गई सो बीत गई, तकदीर का शिकवा कौन करे। जो तीर कमान से निकल गई उस तीर का पीछा क्यों करे, कौन करे, कब तक करे। तू मौज में रहे भैया, फिकर फेंक कुएं में, जो होगा देखा जाएगा। बड़े शर्म की बात है मनुष्य जन्म पाके भी जरी जरी बात पे चिंता करना। अब ऐसा हो गया वैसा हो गया, भूखे मर जाएंगे, तो खा खा के कोई अमर हो गए क्या? मैं तो सच कहता हूं, खुदा की कसम, खा खा के जितने लोग मरते हैं उतने भूखे उसके सौ में ऐसा भी नहीं मरते। क्या ख्याल है, है? और ज्यादा खा के जितने लोग बीमार होते उतने उपवास वाले बीमार नहीं होते। क्या ख्याल है? फिर कभी चबावे चना चबीना, कभी लपटां ले खीरां दी, वारे मौज फकीरां दी, कभी तोड़े शाल दुशाले। अभी चादर देखो नई पहन के आया हूँ सुबह को वाले अलग से। कभी तोड़े शाल दुशाले, कभी गुल गोदड़ियां ली रांदी, वाहरे मौज फकीरां दी, मंग तंगे टुकड़े खांदे, चलदे चाल अमीरां दी, वाहरे मौज फकीरां दी। फकीर का मतलब भीख मंगा नहीं, हाँ। फकीर का मतलब लाचार नहीं, फकीर का मतलब बुद्धू नहीं। फकीर का मतलब ऐसा है कि वो फकीर किन्नाराम ने शाहजहां को कहा कि तू पब्लिक का खून पी के ऐश आराम करता और बीवियों को सजा धजा के और राजमहल को सजा के मेरे को प्रभावित करना चाहता है। ये रह महल में नहीं रहेगा, तू जेल में रहेगा। मूर्ख कहीं के, तेरे को दुआ किया उसका मतलब ये कि पब्लिक का खून पिया। उसके महल में डांटा और वही शाहजहां को औरंगजेब में जेल में डाल दिया। उसका नाम है फकीर। यदि वह संकल्प चला है तो लकीर, पत्थर पे लकीर, इसका नाम है फकीर। और फकीर कौन? भीख मंगा नहीं। संशय सबको खात है, संशय सबका पीर। संशय की जो फाकी करे उसका नाम फकीर। शाबाश है बेटे। नारायण हरि नारायण हरि। आप ठीक ठाक हो, बन जाओगे फकीर हैं? संशय रहित जीवन, निश्चिंत जीवन, निर्भीक जीवन और प्रसन्न जीवन, ये फकीरी की बात।
चिंता ऐसी डाकिनी, चिंता
ऐसी डाकिनी,
काटी कलेजा खाए,
काटी कलेजा खाए,
वैद्य बेचारा क्या करे,
वैद्य बिचारा क्या करे,
कहाँ तक दवा खिलाए।
कहाँ तक दवा खिला।
ये तो है असली वचन कबीर जी के, और मिलावट का मैंने बनाया है। आजकल मिलावट का जमाना है तो मैंने मिलावट का माल बनाया है। चिंता ऐसी डाकिनी,
चिंता ऐसी डाकिनी,
काटी कलेजा खाए,
काटी कलेजा खाए,
बापू बेचारा क्या करे,
बाप बेचारा क्या करे,
कहाँ तक कथा सुनाए।
कहाँ तक कथा सुना।
हरि हरि हो हरि ओम हरि ओम। भयनाशन दुर्मति हरण,
बहनासन दुर्मति हरण,
कली में हरि को नाम,
कली में हरि को नाम,
निश दिन नानक जो जपे,
निश दिन नानक जो जपे,
सफल होवई सब काम।
सफल होए सब काम।
हरि हरि ओ
ओ,
हरि सम जग कछु वस्तु नहीं,
हरि सम जग कछु वस्तु नहीं,
प्रेम पंथ सम पंथ,
प्रेम पंथ सम पंथ,
सतगुरु सम सज्जन नहीं,
सतगुरु सम सज्जन नहीं,
गीता सम नहीं ग्रंथ।
गीता सम नहीं ग्रंथ।
हरि हरि ओम।
ओ, ओ, ओ,
होठ बंद, दांत मिला दो, जीभ का अग्रभाग दांतों के मूल में, मन में भगवान नाम जपते सत्संग के अधिकार को और दिव्य बनाओ। गहरी शांति, मधुर शांति, परमेश्वरी शांति, ओम शांति। इस प्रकार का चिंतन करते जाओ मन में। ओम शांति, ओम शांति। हरि ओम, हरि ओम। भगवान कहते हैं, अथ चित्तम समाधातुम न शक्नोसि मयि स्थिरम अभ्यास योगेन ततो मामिच्छन्तु धनंजय। अगर तू मन को मेरे में अचल भाव से स्थिर करने में समर्थ नहीं है तो हे धनंजय, अभ्यास योग के द्वारा तू मेरी प्राप्ति की इच्छा कर। और अभ्यास में भी अगर तू समर्थ नहीं है तो जो कुछ कर्म करे वह तू मेरी प्रीति के लिए कर, मेरा स्मरण करते हुए कर। सनातन धर्म की एक विशेषता है कि बहुआयामी है। हमारे मन की विशेषता है कि बहुआयामी। किसी भी धर्म का व्यक्ति हो, उसका मन बहुत वैरायटी, बहुत स्थान और बहुत नवीनता चाहता है। सनातन धर्म में वर्ष भर में चालीस व्रत, पर्व और उत्सव है। व्रत सात्विक, पर्व राजस सात्विक, उत्सव में और थोड़ी छूट छाट। लेकिन हमारा मन नवीनता का प्यासा है और उसे नवीन नवीन ढंग से वही अति सनातन सत्य का सुख प्रगटाने का अवसर मिलता है।
मुझसे world World Religions Parliament में पूछा गया कि तुम्हारा क्या हिंदुस्तानियों का Indian people, so many god, so many religious, क्या तुम्हारा धर्म, क्या तुम्हारे बहुत धर्म, हमारा तो एक ही भगवान, तुम्हारे तो कितने भगवान। लॉर्ड शिवा, स्नेक वाले, सांप गले में पड़ा, क्या ऐसा भगवान तुम्हारा। लॉर्ड रामा, औरत के लिए रोता है, हाय Sita। Lord Krishna, what is this? Lord Ganpata, Lord Hanumana, so many lord, so many god. Hmm. Our religious one, our God is very great. मैंने कहा कि तुमने सोते शहर के आंख में उंगली घोंसने का साहस किया है। अब सुन लो भांजे, भांजे तो तुमको मिलाकर बोलता हूं, वहां भांजे नहीं बोला था मैंने। हमारा मन बहुत आयामी है, नवीनता पसंद करता है। आप रोटी और सब्जी से जी सकते हैं, लेकिन रोज वही रोटी नहीं खाते, वही सब्जी नहीं खाते। कभी रोटी में भी बदलाहट आती, कभी भात तो कभी ब्रेड तो कभी डिनर तो कभी कुछ तो कभी कुछ। दो गज कपड़ा खरीदना है तो आप चार ताके देखते हैं, दो दुकानें भटकते हैं, दो चार रंग देखते हैं, तब दो मीटर कपड़ा खरीदते। सब्जी लेनी है तो चार सब्जी देखकर एक सब्जी लेते। तो आपका मन वैरायटी चाहता है, मानवीय का मन। जिस दुकान में वैरायटी नहीं, वह दुकान वैरायटी के जगत में कंगाल है। ऐसे तुम वैरायटी के जगत में तुम्हारा कंगालियत साबित होता है। यहाँ वैरायटियां खूब है, उत्सव पर उत्सव। और कभी कृष्ण कन्हैया लाल की जय, तो कभी रामचंद्र भगवान की जय, तो कभी धन गुरु नानक सारा जग तारिया, झंडा झूले झूले बाबे नानक दा, तो कभी असी निमाणा ऐ बने आणा, दूल्ह तुंहिंजे दर ते विकाणा, करी भलायूं भाल आयो लाल झूले लाल झूले लाल आयो लाल, जेको चवंदो झूले लाल तंहिंजा थींदा बेड़ा पार, झूले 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 लाल। नृत्य होता है, गान होता है, पंजों के बल से नाचते हैं तो एक्यूप्रेशर का फायदा मिलने के साथ दायां पैर बायां, बायां दायां, तो आपकी सुषुम्ना का द्वार दोनों नाड़ियां खुलता है। उस समय की हुई भावना साधना शुभ फलता है। ऐसी कितनी सुंदर साइंस भरी है। डॉक्टर डायमंड लिखता है कि जो पोप कीर्तन, पोप संगीत अथवा डिस्को संगीत सुनते हैं, उनके सेक्सुअल केंद्र उत्तेजित होते हैं और वे फिर, मैं खोल के बोल दूं और क्या करूं, वे फिर कमरा बंद में प्रेम करना खोजते हैं। कमरा बंद करके प्रेम करने का प्लानिंग बनाते हैं। आप समझ गए कमरा बंद का प्रेम कैसा होता है? लवर लवरी के कमर तोड़ कार्यक्रम को प्रेम बोलते हैं। अब ये और खोल के बोलूं, बेशर्मा होकर एक दूसरे के हाड़ मांस चाटने का प्रेम उभरता है। और जब खुले मैदान में कीर्तन होता है तो कामी भी रामी हो जाता है, भोगी भी भक्ति योगी का अधिकारी हो जाता है। ये बात रामायण के अनुसार भी सुन लो। कुंभकर्ण ने कहा कि भैया तुमने सीता जी को लाए, गलती तो हुई, लेकिन अब सीता जी का सत्व सतीत्व हरण के लिए तुम राम जी का रूप लेकर चले जाते तो इतना सारा क्यों बखेड़ा होता। हनुमान ये अपना रावण कहता है कि सारे पापड़ मैंने वेले, मैं जब राम जी का रूप बनाने के लिए राम जी का नाम लेता हूं, चिंतन करता हूं, तो मेरा काम राम में बदल जाता है। तेरी भाभी भी मुझे माँ बहन जैसी लगती है, तो सीता के पास कैसे जाऊं। यह है आपके देवताओं के मंत्रों का प्रभाव। शिव जी का सुमरण, राम जी का सुमरण, हनुमान जी का सुमरण कामी को रामी बना देता है। और पोप कीर्तन संगीत आपका डॉक्टर डायमंड कहता है कि सेक्सुअल केंद्र उत्तेजित करता है। और फ्राइड का मनोविज्ञान कहता है कि बच्चा मां को देखकर उसके साथ संभोग करने की इच्छा करता है। ये नैसर्गिक है। फ्राइड का मनोविज्ञान पढ़कर कई संयमी भी भोगी बनकर संभोग से समाधि के नाम से बदनाम हो गए। और वशिष्ठ का मनोविज्ञान, नारद का मनोविज्ञान, पतंजलि का मनोविज्ञान की शरण जाकर कई साधारण व्यक्ति भी महापुरुष हो गए, सिद्ध पुरुष हो गए, संत पुरुष हो गए, तारणहार हो गए, भगवान को अपना बच्चा बनाने का सौभाग्य पाने वाले भी बन गए। ये ऐसा हमारे ऋषियों का मनोविज्ञान है। संभोग से समाधि का संबंध नहीं है, सत्यानाश होता है। संभोग से अगर सेक्स से समाधि का संबंध होता तो बकरा चालीस बकरियों को एक दिन में मिल सकता है, मनुष्य मिले तो सत्यानाश हो जाए, पागल हो जाए तो चार दिन में।
तो ये फ्राइड का मनोविज्ञान विकारों को उत्तेजित करता है, लेकिन हमारा मनोविज्ञान विकार को निर्विकार नारायण के कीर्तन में, ध्यान में, भजन में, स्मरण में। फ्राइड खुद तो अशांत होकर, खिन्न होकर, पागल होकर मर गया, लेकिन फ्राइड के मनोविज्ञान के अनुसार फ्राइड को मानने वाले कई उनको पागल नहीं कहे तो पागलों के चेले तो जरूर कहेंगे। मिस्टर आइंस्टाइन से पूछा जमुना दास बजाज, जमुना बजाज स्कूटर तो नाम सुना है ना, जमुना दास बजाज के जमाई श्रीमन नारायण ने, राज्यपाल ऑफ गुजरात, आइंस्टाइन से मिले और बोले तुम इतने प्रसिद्ध हुए उसका रहस्य क्या है? वो एक शांत खंड में ले गए, एक आसन बिछा था, विद्युत का कुचालक, अर्थिंग न मिले ऐसा आसन, क्योंकि जप ध्यान करने से एक प्रकार की ओरा बनती है, ऊर्जा बनती। और अगर आसन विद्युत का कुचालक आसन नहीं तो आपकी ओरा ऊर्जा को अर्थिंग मिलती और धरती में चली जाती, आप भक्त भक्त नहीं बन पाते, भगतड़े रह जाते। तो गुरु लोग बताते हैं कि आपकी ऊर्जा की कैसे रक्षा हो। मंत्र दीक्षा के समय खास बताया जाता है। गीता में भी कहा, युद्ध के मैदान में चैला जीन कुशोतर, कुशा बिछाने से अर्थिंग नहीं मिलता। वागंबर आदि का जमाना नहीं है तो गर्म कपड़ा बिछा लो, कंबल बिछा लो। खैर, आइंस्टाइन से पूछा गया तो आइंस्टाइन कहता है कि चलो मैं तुम्हें दिखाता हूं। दिखाया क्या कि विद्युत का कुचालक आसन, पतंजलि योग दर्शन पढ़ा है, कोई चित्र पढ़ा है। बोले जब से मैं पतंजलि योग दर्शन पढ़ा और मैं Meditation करता हूं, ध्यान करता हूं, और मेरा मणिपुर केंद्र डेवलप हुआ है, यहाँ बुद्धि को सूक्ष्म सूक्ष्मतर बनाने की व्यवस्था है, और उस बुद्धि को मैंने ऐहिक जगत की रिसर्च में खर्चा तो मैं प्रसिद्ध हो गया। और वही बुद्धि अगर बुद्धिदाता को खोजने में लगाता है तो आदमी जीसस बन जाएगा, बुद्ध बन जाएगा, कबीर बन जाएगा। कबीरा मन निर्मल भयो जैसे गंगा नीर। रावण नहीं मर रहा था क्योंकि उसका काम नाभि में था, कामनाओं का पुंज। अगर आपका ये केंद्र डेवलप हो जाए तो काम राम में बदल जाएगा, क्रोध क्षमा में बदल जाएगा, घृणा प्रेम में बदल जाएगा, नीरसता सरसता में बदल जाएगी। आपको मेरा जीवन नीरस लगता है क्या? तिरसठ वर्ष के व्यक्ति का जीवन आपको हंसता खेलता नाचता गुनगुनाता नहीं दिखता है, बालवत नहीं दिखता है? एक केंद्र बदलने से नीरसता सरसता में बदल जाएगी। वरना मेरे को कितना काम, कितनी जिम्मेदारी और कितना सारा बोझा है खोपड़ी पे। दूसरा कोई होता तो रात को नींद आराम हो जाती, तो मैं तो मजे से सोता हूं, मजे से जगता हूं।
तो ये आपके केंद्र विकसित हो, ऐसी व्यवस्था और ऐसा मनोविज्ञान है तो भारतीय मनोविज्ञान है, सत्संग ध्यान और तपस्या का मनोविज्ञान है। यहाँ भोग के जीव को भी योगी बनाकर मुक्त आत्मा करने का मनोविज्ञान है। अब लॉर्ड कृष्ण कुछ भी नहीं, लॉर्ड राम कुछ भी नहीं, कान खोल के सुन लो। पूतना झांग ठोकती हुई पहलवानों की नाई भटक रही है। है कोई मर्द, है कोई पहलवान मेरे साथ कुश्ती खेले। भयंकर चेहरा, विकृत दांत, देख के ही आदमी को उल्टी आ जाए, इस प्रकार की वह पूतना बलमद से भटकती भटकती मथुरा में आई। कंस को ललकारा, चाणुक मुष्टिक तो कुछ नहीं, मच्छरों से नहीं लड़ूंगी, बड़े मच्छर तेरे में दम हो तो आजा मेरे साथ कुश्ती खेल। इतना ललकारा कि वो इनकार करे तो कायर, और कुश्ती खेलता है तो उस उस राक्षसी को छूने का ही पाप लगे। उसके नाम से बच्चों को बुखार आ जाता था, बीमारी लग जाती थी। जैसे भूतनी, प्रेतनी, डाकिनी, शाकिनी, ऐसे बच्चों को पूतना लगती थी। और झाड़ने वाले बोलते थे, मुंच मुंच पूतना बालकम मुंच बालकम मुंच, ऐसा करके झाड़ते थे। ऐसी पूतना बदनाम थी। पूतना राक्षसी से अब कुश्ती कैसे लड़ो? अगर ना बोलता हूं तो बोलती है कायर है, और लड़ता हूं तो इसको स्पर्श करने के लिए भी, स्पर्श करने से भी दस बार गंगा नहाने पर भी पवित्रता आना मुश्किल है, ऐसी है। अगर इसके द्वारा इसको मार भी देता हूं समझो बल से, तभी भी लोग नालत करेंगे कि एक औरत को पछाड़ा, ये पहलवान क्या स्त्री को पछाड़ने वाला, ओए ओए ओए। अगर तूने मेरे को पछाड़ दिया तो मेरा जीना मुश्किल हो जाएगा, तो वह हो जाएगी। इसलिए देखो, हम तुम्हारे बल का आदर करते हैं और तुम्हारे लिए मेरे लिए मेरे हृदय में कितना प्यार है मैं अभी प्रदर्शित करता हूं। नेता और राजा कब कहां करवट ले, कहां झुके और कहां अनजान बन जाए, वो टैक्ट जानते हैं। कंस भी जानता था, जैसे नेता जानते हैं ऐसा कंस भी जानता था। चुनाव के दिन आएंगे तो नेता कितना स्मूथ हो जाता है और चुनाव अच्छी तरह से जीत गया फिर नेता को मिलना कितना कठिन हो जाता है, ये आप सबका अनुभव होगा। जयराम जी की। नेता छाप वाणी का उपयोग किया कि पूतना, हम तुम्हारा बड़ा आदर करते हैं और मेरे आदर की पहचान यह है कि आज से तू मेरी धर्म की बहन और मैं तेरा भैया, तू मेरी बहन। सम्राट कंस की बहन पूतना पूतना भी खुश, और कंस ने देखा कि जब जरूरत पड़ी इसके कंधे बंदूक चलाना बड़ा बढ़िया रहेगा। भय तो था आकाशवाणी का, और कृष्ण प्रकट हुए, पूतना को भेजा। पूतना ब्रज में भटक रही है। श्री कृष्ण ने स्मरण किया योग माया का कि कहीं और बच्चों को वो स्तनपान न करा दे, मेरे कारण और मासूम न मर जाए, उसको जल्दी प्रेरित करके मेरे पास ले आ। योग माया ने उसकी बुद्धि फेरी। अब पूतना पहुंची यशोदा मां के पास। नकली माल असली से भी ज्यादा रुबाब मारता है। आकर यशोदा को डांटने लगी, कभी बेटा पाला है क्या? कभी बच्चे को जन्म दिया है? पंचासी साल के नंद बाबा हो गए, अरतू हो गई माँ, वो लाला तेरा भूखा है क्या है, कुछ नहीं, और तू दही बिलोती ये करती है। अब भक्त बेचारे सच्चे ईमानदार, यशोदा माँ कहती अच्छा बहन, बड़ी सुंदरी होकर आई थी, मायावी रूप लेकर ऐसी बबली होकर आई थी, मानो आकाश की परी है कोई। मैं देखती हूं कृष्ण को। यशोदा ने सम्मति दी। हाँ हाँ, जब भक्त सम्मति दे तब पापी भी भगवान तक पहुंच सकता है। जय राम जी की। भक्त संत सम्मति दे तो दुराचारी भी भगवान तक पहुंच सकता है, धोखेबाज भी भगवान तक पहुंच जाती। वो गई <laughs> मेरे लाला, वो तेरा बाप सब जानता है, तू क्या करने को आई। लाला ने मुंह मोड़ दिया। तो क्या लाला डर गए थे? अरे जिसके आने से जेल के दरवाजे खुल गए, हथकड़ियां खुल गई, जिसके आने से रास्ते में यमुना जी चरण छूने के लिए उभरती और श्री कृष्ण ने चरण छुआया तो यमुना जी की बाढ़ शांत हुई। ऐसा भगवान कृष्ण, उसको बोलते वेरी ordinary person, Jairam जी की गाय चराने वाला। और उस कृष्ण ने क्या करा, थोड़ी देर मुंह मोड़ा, मानो शिव जी का स्मरण किया। टीकाकार संत लिखते कि बाबा भोले बाबा, हम तो आए थे व्रज में मक्खन मिश्री खाने को, और यहां भी ये विष आया है। विष पीने में तो तुम <laughs> नीलकंठ हो, अब मानस रूप में आप आ जाओ। हे नीलकंठ, ये तुम्हारा प्रसाद तुम <laughs> स्वीकार करने के लिए पधारो। शिव जी का स्मरण करके पूतना के स्तन को चूसा चूसा चूसा। आज तक तो लोग बोलते थे मुंच मुंच पूतना मुंच बालकम, अब पूतना बोलती है बालक मुंचता माम मुंच माम मुंच, मेरे को छोड़।
आज तक तो पूतना तू छोड़ बच्चे को, लेकिन ये पूतना इस बच्चे को बोलती कि बच्चा पूतना को छोड़, एक ऐसा बच्चा होगा। और ऐसा पिया ऐसा पिया कि महाराज मानो उसके प्राण ही पी लिए। तो अपना जो नकली रूप का चिंतन था वो छूट गया और भयंकर हो गई, और भयंकर हो गई विका विराट। और ऐसी आकाश में उड़ी। कृष्ण बोला चलो आज का इसका जहाज का उपयोग करो। खूब बड़ा राउंड लिया, राउंड लिया और दबोचा उसको। तो जहां गरल गिरा वह जगह आगरे के नाम से विख्यात हुई। जहां अलंकार गिरे वहां अलीगढ़ कहलाया। इस प्रकार घुमाते हुए कृष्ण ने उसको पूतना को पहुंचा दिया। लेकिन ग्वाल गोपियां श्री कृष्ण को ले आए कि अरे राक्षसी ऐसी भयंकर गौ के पूंछ से कृष्ण का उतारा करती है। आपके बच्चे को भी कुछ हो जाए तो देसी गाय के पूंछ से उसका उतारा करना, अला बला कट जाती है। गौ की खुरों की मिट्टी पवित्र होती है, लेकिन बिल्ली के पंजों की मिट्टी अगर किसी के घर में आई तो वो कंगाल हो जाएगा। बकरी के पैरों की मिट्टी, बिल्ली के पैरों की मिट्टी और झाड़ू की मिट्टी घर में आई तो चाहे कितना भी कमाओ घर में बरकत नहीं होगी। राजस्थान में हमने देखा कई बकरियों के मालिक धनी कमाते, लेकिन बेचारे गरीब गरीब गरीब। फिर गाते रहते धरती दोहरा रही है हीरे कण कण में चांदो चमके, मन को मना लेते बेचारे। अब सत्संग में कैसी कैसी ऊंची बातें सुनाई पड़ती। एक फ्रूट वाला था दिल्ली का, होलसेल का बिजनेस करता था, लाखों रुपए कमाता था, फिर भी दो परसेंट तीन परसेंट ब्याज पे पैसा ला ला के उसकी कमर टूट गई। जब ये कथा में ये शब्द सुना, बिल्ली की धूल, उसने जो बिल्ली पाली थी उसको रवाना किया, अब उसका कर्जा उतर गया। उसने मेरे को धन्यवाद दिया कि साईं सत्संग में ये दो शब्दों ने मेरी कई वर्षों की गरीबी कंगालत मिटा दी, बिल्ली की धूल। तो बोले बापूजी अमेरिका में तो बिल्ली तो सब लोग पालते, फिर वो अमीर कैसे? आप भ्रम में हो, बड़े कंगाल हैं। पगार आने के पहले ही उन पर पगार, कई महीनों का पगार चला जाने का कर्जा है क्रेडिट कार्डों का। डॉलर में कमाते हैं, डॉलर में खर्च होता है। तुम्हारी नजरों से वो डॉलर एक, वहां का एक डॉलर तुम्हारा अड़तालीस रुपया होता है, लेकिन उनका तो एक डॉलर एक रुपया ही होता है।
तो जो लोग बिल्ली की धूल घर में आने देते, बकरी की धूल या झाड़ू की धूल अस्त व्यस्त करते, झाड़ू की धूल को ऐसे ढंग से उठा के रखनी चाहिए कि घर में फिर से उड़े नहीं। चलो फिर चलते कृष्ण के पास। जिस कृष्ण ने पूतना को चूस कर जहर सदगति दी। एक महीने के कृष्ण छटकासुर आए, धेनुकासुर आए, बकासुर आए, अघासुर आए। सत्रह साल के कृष्ण ने हथियार नहीं उठाया, चाणूक और मुष्टिक को खेलते खेलते स्वधाम भेज दिया। उस कृष्ण को बोलते हुए ऑर्डिनरी काऊ चराने वाला, और जो बेचारे सत्रह साल भारत में रहे, भारत के योगियों, कश्मीर के योगियों से योग सीखे, काशी के पंडितों से महाभारत और शास्त्रों का सत्व पाया, फिर रोम में आए और केसर बादशाह ने उनका स्वागत किया। फिर अपने योग सामर्थ्य से थोड़े प्रसिद्ध हुए। मैगडलिन नाम की वैश्या उनकी भक्त थी। हम आरोप नहीं करते कि जीसस का संबंध मैगडलिन वैश्या के साथ बुरा था, लेकिन उस समय वहां के लोगों ने ऐसा एक गंदगी फैलाई तो जीसस के विरोधी ने जीसस को पकड़ाकर पोंटियस पायलट राजपाल की हाजिरी में जीसस क्राइस्ट को खिले ठुकवाकर क्रॉस पे मार दिया। तो तुम्हारा भगवान किसी के द्वारा पकड़ा जाए और खिले खाकर रवाना हो जाए, वो भगवान बड़ा कि कंस को, चाणूर को, मुष्टिक को और शिशुपाल जैसे को हंसते खेलते स्वधाम भेज दे और महाभारत का युद्ध चक्र चलाते हुए अपने प्यार पांचों पांडवों को शादाबाद रखते, बंसी बजाता हुआ आनंद दे और सच्चिदानंद का उपदेश दे, जिसकी गीता अभी भी पूजी जाती है दुनिया भर के विद्वानों के हृदय में। महात्मा थोरो, उसका शिष्य एमरसन गया। ओहो, सरप्राइज। पृष्ठ स्वामी, मैं आपको सुरक्षित जगह पर रहने की व्यवस्था करता हूं। यहाँ सांप रेंग रहे हैं, कहीं बिच्छू भी दिख रहे हैं। महात्मा थोरो मुस्कुराए। सिराने के पास एक सदग्रंथ था। महात्मा थोरो कहते, जब से ये ग्रंथ मिला है, समझाऊं पढ़ाऊं, तब से मेरे लिए कोई भयजनक स्थान नहीं है और कोई सांप नहीं है, सब में वह एक और एक में सब। ग्रंथ कौन सा है? बोले श्रीमद् भगवत गीता।
ऐसे कृष्ण को जो बोलते हैं गाय चराने वाला, वेरी ऑर्डिनरी पर्सन, मैं तो कहता हूं कि भगवान उनको अब सद्बुद्धि दे। Ram ji, hi Sita, hi Sita is crying, your God is crying, listen me, सुनो। अगर राम जी साधारण होते तो सुरपंखा ही थी, बिल्कुल सुंदरी बनकर राम जी से शादी करना चाहती। राम जी ने इनकार किया, आपको पता है। तो लक्ष्मण का खून पिया, लक्ष्मण ने मना की तो राम के पास गई, फिर राम जी ने मना की तो लखन के पास, फिर आई गई आई गई। आखिर उसने निर्लज होकर कहा कि मैं तो तुमसे प्यार करती हूं, I love you. Lakshman ने देखा कि स्त्री को ता स्त्री का भूषण है लज्जा। ये तो आज की पिक्चर है, स्त्री के शील को, लज्जा के सद्गुण को लूटने का दिखा रही है। आज की कन्याओं के साथ, युवतियों के साथ, नारियों के साथ जो अन्याय हो रहा है वो भूतकाल में कभी नहीं हुआ था। सुकुमार बच्चों को, सुकुमार बच्चियों को ऐसा फिल्मों के द्वारा उत्तेजित कर दिया जाता है कि उनका जो सद्गुण था, लज्जा स्त्री का सद्गुण है, उस सद्गुण में प्रभाव है। निर्लज्ज स्त्री का प्रभाव क्षीण हो जाता है, उसकी आकर्षणी शक्ति क्षीण हो जाती, उसकी प्रेमा शक्ति, शुद्ध शक्ति क्षीण हो जाती। तो लक्ष्मण को गुस्सा है कि स्त्री होकर इतनी निर्लज्ज कि मैं तुमसे विवाह करना चाहती हूँ। एक बार, दो बार बोला, तीन बार बोला, तुझे नाक है कि नहीं है? बोले तुम प्यारे लगते हो, नाक है कि नहीं कुछ भी नहीं, मैं तो तुम्हें प्यार करूंगी, तुम्हारे साथ शादी करूंगी, आओ मैं गले लगूं। फिर लक्ष्मण जी का तो रुबाब था, नाक और कान काट के सुरपंखा के हाथ में पकड़ा दिया कि जाओ तुम्हारे भाइयों को बताना कि तू कैसी नकट्टी है। और भाइयों ने सैन्य भेजा। अगर राम और लक्ष्मण साधारण होते तो सैन्य उनको अरिष्ट कर लेता, राम लक्ष्मण को और सीता जी को ले जाते। राम और लक्ष्मण और तीर कमान थे, बस इन मीन और तीन थे और धनुष बाण थे, फिर भी पूरा लंका उथल पड़ा और उसकी मायावी सारी लीलाएं उथल पड़ी। अंत में विजय राम जी का हुआ और मरते मरते रावण हाथ जोड़कर कहता है, भगवान श्री राम के चरणों में मेरा प्रणाम है। कम से कम आपको रावण जैसी अक्ल तो होनी चाहिए। जय राम जी की। आप रावण से नीचे ना गिरे। राम जी को ऑर्डिनरी पर्सन बोलते। हाँ, सीता के लिए राम जी ने पुकारा। वो राम जी मर्यादा अवतार थे। पुरुष को इतना स्वार्थी नहीं होना चाहिए कि पत्नी किसी का शिकार होकर चली गई तो क्या करे, तू नहीं तो और सही, चलो दूसरी लवरी ले आए। नहीं, अपने वचन का पालन करना। अर्धांगनी है तो एक अंग, मुसीबत में तो दूसरा अंग, क्या चैन से सोएगा? श्री रामचंद्र जी ने प्रत्यक्ष करके दिखा दिया मूर्खो। नारायण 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 नारायण। ओ।